आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आपके साथ कुछ बात शेयर करने आया हूं जो शायद आपके काम आए। तो चलिए शुरू करते हैं। लाइफ में हर किसी की चाहत होती है अपने आप को सफल करना, लेकिन सफलता उन्हीं को मिलती है जो अपना काम सही तरीके से और सही समय पे करते हैं। लेकिन हर बार आपका समय सही हो और परिस्थितियां आपके अनुकूल हो, यह आवश्यक नहीं है। कभी-कभी परिस्थितियां आपके एकदम विपरीत होती है और उस विपरीत परिस्थिति में भी अगर आपका इरादा मजबूत है, आपका हौसला बुलंद है और आप अंदर से नहीं टूटते हो, तो आप हकदार हो सफल होने को। लेकिन इन विषम परिस्थितियों में कुछ लोग टूट जाते हैं और कुछ लोग रिकॉर्ड भी तोड़ देते हैं। इन विषम परिस्थितियों का हवाला देकर कुछ विद्यार्थी पढ़ाई ड्रॉप करके बिखर जाते हैं और कुछ विद्यार्थी इन विषम परिस्थितियों में भी अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखकर निखर जाते हैं। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो कहते हैं बहुत दिनों से पढ़ रहा हूं, सफल नहीं हो पाया। मैं उनसे पूछता हूं कि क्या जितना आपको पढ़ना चाहिए था उतना आपने पढ़ा? क्या आपने अपना सौ परसेंट दिया? या जो लोग सफल हुए हैं उनके जितना मेहनत और जो पढ़ना चाहिए था और जिस तरीके से पढ़ना चाहिए था, क्या आपने पढ़ा है? आपका दिल आपको खुद ही जवाब देगा। मेरे दोस्त, ये फर्क नहीं पड़ता कि आपने कितना पढ़ा, फर्क ये पड़ता है कि जिस शिद्दत से आपको जो पढ़ना चाहिए था और जैसे पढ़ना चाहिए था, क्या आपने पढ़ा? क्या आपने सौ परसेंट अपना दिया? ये फर्क पड़ता है। आपको खुद पता चल जाएगा कि आपने कहां कहां टाइम पास किया है। पता है आपको दुनिया का सबसे घटिया वर्ड क्या है? Time pass. और उससे भी घटिया चीज है टाइम पास करना, और सबसे घटिया है वो लोग जो टाइम पास करते हैं।
पर निराश ना हो मेरे भाई, गलतियां जीवन में हर किसी से होती है, तकलीफें भी जीवन में हर किसी के आती है, पर इन गलतियों से सीख लेकर और इन तकलीफों को सहकर अपने जीवन में कामयाब होना ही साहस है। ये जो उम्र है ना आपका जवानी का, इसमें गिरना, संभलना, चलना एवं चलकर नया इतिहास रच देना ही जवानी है। यही जवानी की परिभाषा है। तो कब तक सोए रहोगे मेरे दोस्त? अब तो जागो और अपनी राहों में आगे बढ़ो। याद रखना, आपकी सफलता की राहों में चाहे कितना भी कष्ट क्यों ना हो, आपको आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि सफलता का दिन दूर हो सकता है लेकिन उसका आना निश्चित है। लेकिन इसके लिए आपको अपने ऊपर विश्वास बनाए रखना है, अपने ऊपर भरोसा करना है, ना कि हाथ की लकीरों पर और किस्मत पर, क्योंकि हाथ की चंद लकीरें कभी किस्मत का फैसला नहीं करते। किस्मत तो उनके पास भी होता है जिनके हाथ नहीं होते हैं। तो अपने अंदर के जुनून को जगाओ और उड़ने की तैयारी करो। सारा आसमान आपके उड़ान का इंतजार कर रहा है। आप अभी से अपने स्टडी टेबल को अपनी दुनिया बना लो। देखना, एक दिन पूरी दुनिया तुम्हें अपना बनाएगी। कर लो बेइंतहा मोहब्बत इन किताबों से। ये किताबें कभी अपनी बातों से नहीं पलटेगी, कभी तुम्हारा दिल नहीं तोड़ेगी। जो जो तुम्हारे दिल में चाहत है वो सब तुम्हें दिलाएगी। लेकिन ये कभी मत सोचना कि इसकी शुरुआत हम कल से करेंगे, कल से हम अपना पढ़ाई शुरू करेंगे। मेरे दोस्त, कल कभी नहीं आता। आप अभी तुरंत अपने अंदर के शेर को जगाओ जो सोया पड़ा है, और एक डिसीजन लो कि आपको अपने जीवन में सफल होना है और इसको प्रूफ करने में अपनी जान लगा दो। हो सकता है इस दौरान बहुत सारे लोग आपको कहेंगे कि कल से करना, परसों से करना, इतने तारीख के बाद करना, ये हो जाने के बाद करना, कह सकते हैं। लेकिन आप ये हमेशा याद रखना कि आज से आप अपने टाइम का एक सेकंड भी बर्बाद नहीं करोगे।
आपने जो डिसीजन लिया है वो एकदम सही है और उसको प्रूफ करके दिखा दो। ये बात याद रखो, there is never a wrong decision और a right decision. You take decision and then proof them right. आपने जो निर्णय लिया है वो सही है, उसको पूरा करने में आप अपना हर कुछ दांव पे लगा दो। देखना सफलता एक दिन तुम्हारे कदमों पे होगी। आज मैं देख रहा हूं बहुत सारे बच्चे निराश बैठ गए हैं, उनको लग रहा है बुरा वक्त खत्म ही नहीं होगा। आप याद रखो, हर बुरा वक्त के बाद अच्छा वक्त आता है। आपके जीवन में फिर से अच्छे वक्त आएंगे। ये संकट की घड़ियां जरूर टल जाएगी। आप शुरुआत करो, आगे बढ़ो, आपको अपने जीवन में सफलता जरूर मिलेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, और शायद मैं आपके जीवन में आज एक परसेंट भी कुछ अच्छा कर पाया हूं तो मेरे अच्छे दिनों में से एक होगा। आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखिए। Tata, bye bye, take care.